ओम शांति ओम शांति। 1970 की अव्यक्त मुरली की श्रृंखला में ये मुरली है पाँच चार उन्नीस सौ सत्तर फिफ्थ ऑफ़ अप्रैल 1970 इस मुरली का शीर्षक है सर्व पॉइंट का सार पॉइंट बनो। जितने भी सारे पॉइंट हैं, उनका सार क्या है? बिंदी बनो, पॉइंट माना बिंदी बनो। आज बाप दादा बच्चों से कहते हैं, सभी सुनने चाहते हो बस संपूर्ण बनना चाहते हो। बाबा बच्चों से पूछते हैं, सभी सुनना चाहते हो या संपूर्ण बनना चाहते हो? संपूर्ण बनने के बाद सुनना होता होगा। पहले है सुनना, फिर है संपूर्ण बन जाना। इतनी सभी पॉइंट सुनी है, उन सभी पॉइंट का स्वरूप क्या है जो बनना है? सर्व सुने हुए पॉइंट का स्वरूप क्या बनना है? सर्व पॉइंट का सार बस स्वरूप पॉइंट ही बनना है। बाबा कहते हैं, सारे जितने भी पॉइंट का सार या स्वरूप है, जितने भी पॉइंट्स हैं, जितने भी बाबा ने बात बताई है तो सबका सार क्या निकलता है? बिंदी स्वरूप बनना, पॉइंट स्वरूप बनना ही है। सिर्फ़ पॉइंट का सार भी पॉइंट में आता है तो पॉइंट रूप बनना है, बिंदी रूप बनना है। बिंदी अति सूक्ष्म होता है, जिसमें सभी समाया होता है। इस समय मुख्य पुरुषार्थ कौन सा चल रहा है? अभी पुरुषार्थ है विस्तार को समाने का। जिसको विस्तार को समाने का तरीका आ जाता है, वही बाप दादा के समान बन जाते हैं। बहुत सारी होती है ना, बातें बड़ी हो जाती हैं तो जिसको बड़ी विस्तार माना, जिसको बड़ी बातों को छोटा करना आता है, वही बाप दादा के समान बन जाते हैं। पहले भी सुनाया था ना कि समाना और समेटना है। जिसको समेटना आता है, उनको समाना भी आता है। बीज में कौन सी शक्ति है? वृक्ष के विस्तार को अपने में समाने की। अब बाबा कहते हैं कितनी बड़ी बात है, बहुत बड़ा पॉइंट बाबा समझा रहे हैं। बीज होता है ना, छोटा सा बीज होता है, उसमें कितनी शक्ति है, बिना बीज के कोई वृक्ष नहीं निकल सकता। तो बीज में कौन सी शक्ति है वृक्ष के विस्तार को अपने में समाने की? तो अब क्या पुरुषार्थ करना है बीज स्वरूप स्थिति में स्थित होने का, अर्थात अपने विस्तार को समाने का। बीज स्वरूप स्थिति में स्थित होने का अर्थात अपना जो ये बड़ा सा देह है, इसको भूलकर बीज स्वरूप स्थिति में, बीज स्वरूप माना आत्मा स्वरूप स्थिति में, आत्मिक स्वरूप स्थिति में, बिंदी स्वरूप स्थिति में स्थित होना। तो ये चेक करो। विस्तार करना तो सहज है, लेकिन विस्तार को समाना सरल हुआ है। बाबा कहते हैं विस्तार करना तो सहज है, लेकिन उसको समाना सरल हुआ है। आजकल साइंस वाले भी विस्तार को समेटने का ही पुरुषार्थ कर रहे हैं। साइंस वाले भी क्या कर रहे हैं? बहुत सारी चीज़ों को समेटने की कोशिश कर रहे हैं। साइंस पावर वाले भी तुम साइलेंस की शक्ति वालों से कॉपी करते हैं।
जैसे जैसे साइलेंस की शक्ति सेना पुरुषार्थ करती है, वैसे ही वह भी पुरुषार्थ कर रहे हैं। पहले साइलेंस की शक्ति सेना इन्वेंशन करती है, फिर साइंस अपने रूप से इन्वेंशन करती है। जैसे जैसे यहाँ रिफाइन होते जाते हैं, वैसे ही साइंस भी रिफाइन होती जाती है। जो बातें पहले उन्हों को भी असंभव लगती थी, वह अब संभव होती जा रही हैं। जो बातें पहले साइंस वालों को असंभव लगती थी, वह अब संभव होती जा रही हैं। वैसे ही यहाँ भी असंभव बातें सरल और संभव होती जाती हैं। अब मुख्य पुरुषार्थ यही करना है, आवाज़ में आना जितना सहज है उतना ही आवाज़ से परे जाना सहज हो। मुख्य पुरुषार्थ क्या करना है, जितना आवाज़ में आना सहज है उतना ही आवाज़ से परे जाना माना साइलेंस में रहना सहज हो। इसको ही संपूर्ण स्थिति के समीप की स्थिति कहा जाता है। बाबा बच्चों से कहते हैं, बाबा के सामने कोई ग्रुप होगा, कहते हैं ये ग्रुप कौन सा है। बाबा तो हर ग्रुप को नशा चढ़ाते हैं। इस ग्रुप के बारे में बाबा कहते हैं ये ग्रुप कौन सा है। इस ग्रुप के हर एक मूर्त में अपनी अपनी विशेषता है। माना बाबा के हर बच्चे में, बाबा के हम सब जो बाबा के सामने ग्रुप में बैठे हैं या हम सब ब्राह्मण आत्मा जितने भी बाबा के बच्चे हैं, तो बाबा कहते हैं हम सब में जितने भी बच्चे हैं मेरे हर एक मूर्त में अपनी अपनी विशेषता है। विशेषता के कारण ही सृष्टि में विशेष आत्माएं बने हैं। विशेष आत्माएं तो हो ही, अब क्या बनना है? विशेष हो, अब श्रेष्ठ बनना है। बाबा कहते हैं विशेष हो, विशेष तो हो ही क्योंकि बाबा मिले हैं हम सब बच्चों को। हम सब कोटों में से चुनी हुई आत्मा है जिसको बाबा का ज्ञान मिला, बाबा की पहचान मिली, तो विशेष तो है ही। तो अब क्या करना है, हमें श्रेष्ठ बनना है। श्रेष्ठ बनने लिए भट्टी में क्या करेंगे? इस ग्रुप में एक विशेषता है जो कोई में नहीं थी। बाबा कहते हैं जो इस ग्रुप बाबा के सामने है, बाबा उनसे कहते हैं उस ग्रुप में एक विशेषता है जो कोई में नहीं था। वह कौन सी एक विशेषता है? अपनी विशेषता को जानते हो? इस ग्रुप की यही विशेषता देख रहे हैं कि पुरुषार्थी की लेवल में एक दो के नज़दीक है। हर एक के मन में कुछ कर दिखाने की उमंग है। बाबा कहते हैं हर इस जो ग्रुप है सामने बाबा के, बाबा उनसे कहते हैं कि हर एक के मन में कुछ कर दिखाने का ही उमंग है। इसीलिए इस ग्रुप को बाप दादा यही नाम दे रहे हैं, होवनहार और उम्मीदवार ग्रुप। होमन होवनहार और उम्मीदवार ग्रुप, यही ग्रुप है जो सृष्टि के सामने अपना असली रूप प्रत्यक्ष करके दिखा सकता है। माना बाबा के सामने बहुत होनहार, बहुत उम्मीदवार बच्चे बैठे हैं, तो बाबा कहते हैं यही वही बच्चे हैं जो सृष्टि के सामने अपना असली रूप प्रत्यक्ष करके दिखा सकते हैं। मैदान में खड़ी हुई सेना ये है, आप लोग तो बैकबोन हो, तो बाप दादा के कर्तव्य को प्रत्यक्ष करने की ये भुजाएं हैं। बाबा कहते हैं आप लोग बैकबोन हो और बाप दादा के कर्तव्य को प्रत्यक्ष करने की ये भुजाएं हैं। मालूम है कि भुजाओं में क्या-क्या अलंकार होते हैं? बाप दादा की भुजाएं अलंकारधारी हैं।
तो अपने आप से पूछो, हम भुजाएँ अलंक अलंकारधारी हैं? बाबा बच्चों से कहते हैं, अपने आप से पूछो, हम भुजाएँ कितने अलंकारधारी हैं? कौन कौन से अलंकार धारण किए हुए मैदान पर उपस्थित हो? सर्व अलंकारों को जानते हो ना? तो अलंकारधारी भुजाएँ हो। अलंकारधारी शक्तियाँ ही बाप दादा का शो करती हैं। शक्तियों की भुजाएँ कभी भी खाली नहीं दिखाते। अलंकार कायम होंगे तो ललकार होगी। बाबा कहते हैं, शक्तियों की भुजाएँ कभी खाली दिखाते हैं? हाथ में कितने सारे अलंकार लिए होते हैं, कुछ ना कुछ हाथ में रहता है। तो अलंकार कायम होंगे तो ललकार होगी। तो बाप दादा आज क्या देख रहे हैं? एक एक भुजा के अलंकार और रफ्तार। इस ग्रुप को भट्टी में क्या कराएँगे? शक्तियों का मुख्य गुण क्या है? शक्ति माना कुमारियों को बाबा कहते हैं ना शक्तियाँ, तो शक्तियों का मुख्य गुण क्या है? इस ग्रुप में एक तो शक्तिपन का पहला गुण निर्भयता और दूसरा विस्तार को एक सेकंड में समेटने की युक्ति भी सिखाना। तो बाबा कहते हैं पहला गुण निर्भयता का सिखाना, दूसरा विस्तार को एक सेकंड में समेटने की युक्ति भी सिखाना, माना बड़ी बातों को छोटे करने की युक्ति भी सिखाना। एकता और एक रस, अनेक संस्कारों को एक शुद्ध संस्कार कैसे बनाएँ, यह भी इस भट्टी में सिखाना है। कम समय और कम बोल लेकिन सफलता अधिक हो, ये भी तरीका सिखाना है। सुनना और स्वरूप बन जाना है। सुनना अधिक और स्वरूप बनना कम, सुनना अधिक और स्वरूप बनना कम नहीं। सुन नहीं, सुनते जाना और बनते जाना। अब कहते सुनना अधिक और स्वरूप बनना कम नहीं, सुनते जाना और बनते जाना, माना जो बाबा कहते हैं उसको सुनते जाना और उसका स्वरूप बनते जाना, धारण करते जाना, माना स्वरूप बनते जाना, माना धारणा करते जाना, जो जो बाबा मुरली में बताते हैं वो चीज़ों को धारण करते जाना। अब साक्षात्कार मूर्त बन जाना, वाचा मूर्ति नहीं। जो भी आप सभी को देखे तो आकारी और अलंकारी देखें। सेंस बहुत है, लेकिन अब क्या करना है? ज्ञान का जो इसेंस है उसमें रहना है, ज्ञान का जो सार है उसमें रहना है। सेंस को एसेंस में लगा देना है, तभी जो बाप दादा की उम्मीद रखते हैं वह प्रत्यक्ष दिखाएँगे। सार को जानते हो ना, बाबा कहते सार क्या है? ज्ञान का सार बाबा ने बताया ना, बिंदी स्वरूप। तो सार को जानते हो, जो इस ज्ञान की आवश्यक बातें हैं वही सार है। अगर वह आवश्यक बातें धारण कर लो तो सर्व आवश्यकताएं पूरी हो जाएंगी। अभी कोई ना कोई आवश्यकताएं हैं, लेकिन इन आवश्यकताओं को सदा के लिए पूर्ण करने के लिए दो बातें आवश्यक हैं, जो बताई आकारी और अलंकारी बनना। आकारी और अलंकारी बनना। आकारी और अलंकारी बनने के लिए सिर्फ एक शब्द धारण करना है। वह कौन सा शब्द है जिसमें आकारी और अलंकारी दोनों आ जाएं? वह एक शब्द है लाइट। लाइट का अर्थ है एक तो ज्योति भी है और लाइट का अर्थ हल्का भी है।
और कहते हैं लाइट का अर्थ एक तो ज्योति भी है और लाइट का अर्थ हल्का भी है। तो हल्कापन और प्रकाशमय भी। हल्कापन और प्रकाशमय भी। अलंकारी भी और आकारी भी, ज्योति स्वरूप भी, ज्वाला स्वरूप भी, फिर हल्का आकारी। तो एक ही लाइट शब्द में दोनों बातें आ गई। इसमें कर्तव्य भी आ जाता है। कर्तव्य क्या है? लाइट हाउस बनना। लाइट में स्वरूप भी आ जाता है, कर्तव्य भी आ जाता है। बाबा बच्चों से कहते हैं, टीका क्यों लगाया जाता है? जैसे तिलक मस्तिष्क पर लगाया जाता है, ऐसे ही बिंदी स्वरूप ये भी तिलक है, जो सदैव लगा ही रहे। बाबा कहते हैं, जैसे टीका मस्तक पे लगाया जाता है ना, टीका तिलक लगाते हैं तो जैसे ऐसे ही ये बिंदी स्वरूप है, माना आत्मा का स्वरूप है, ये लगा ही रहे। दूसरा भविष्य का राज तिलक ये भी तिलक ही है, दोनों की स्मृति रहे, उसकी निशानी ये तिलक है, निशानी को देख नशा रहे, ये निशानी सदा काल के लिए दी जाती है। जैसे सुनाया था ना पॉइंट, वैसे ये तिलक भी पॉइंट है। समेटना और समाना आता है? बाबा बच्चों से पूछते हैं, समेटना और समाना आता है? समेटना और समाना ये जादूगरी का काम है। जादूगर लोग कोई भी चीज़ को समेट कर दिखा भी दिखाते हैं, समाकर भी दिखाते हैं। इतनी बड़ी छोटी चीज़ छोटी में भी समा कर दिखाते हैं। यही जादूगरी सीखनी है। प्रैक्टिस ये करो, विस्तार में जाते फिर वहाँ ही समाने का पुरुषार्थ करो। जिस समय देखो कि बुद्धि में बहुत विस्तार की गई है, उस समय ये अभ्यास करो। इतने विस्तार को समा सकते हो, तब आप बाप के समान बनेंगे। बाप को जादूगर कहते हैं ना, तो बच्चे क्या हैं? शीतल स्वरूप और ज्योति स्वरूप, दोनों ही स्वरूप में स्थित होना आता है। अभी अभी ज्योति स्वरूप, अभी अभी शीतल स्वरूप। बाबा कहते हैं अभी अभी ज्योति स्वरूप, अभी अभी शीतल स्वरूप। जब दोनों स्वरूप में स्थित होना आता है तब एक रस स्थिति रह सकती है। दोनों की समानता चाहिए, यही वर्तमान पुरुषार्थ है। ये पुष्प क्यों दे रहे हैं? अनेक जन्मों में जो बाप की पूजा की है वह रिटर्न एक जन्म में बाप दादा देते हैं। बाबा बच्चों को जब पुष्प देते हैं, माना फूल देते हैं, तो बाबा क्या कहते हैं? अनेक जन्मों से जब बाप की पूजा की है वह रिटर्न एक जन्म में बाबा देता है। कितने जन्मों से हम लोग बाबा की पूजा करते आ रहे हैं। बाबा एक जन्म में हम सभी को, इस संगम के अनमोल जन्म में हम सभी को कितना बड़ा रिटर्न देते हैं। जो न्यारा होता है वही अति प्यारा होता है। अगर सर्व का अति प्यारा बनना है तो सर्व बातों से जितना न्यारा बनेंगे उतना सर्व का प्यारा बनेंगे।
जितना न्यारापन उतना ही प्यारापन। और ऐसे जो न्यारे प्यारे होते हैं उनको बाप दादा का सहारा मिलता है। न्यारे बनते जाना अर्थात प्यारे बनते जाना। अगर मानो कोई आत्मा के प्यारे नहीं बन सकते तो उसका कारण यही होता है कि उस आत्मा के संस्कार और स्वभाव से न्यारे नहीं बनते। जितना जिसका न्यारापन का अनुभव होगा उतना स्वतः प्यारा बनता जाएगा। प्यारे बनने का पुरुषार्थ नहीं, न्यारे बनने का पुरुषार्थ करना है। न्यारे बनने की प्रारब्ध है प्यारा बनना। न्यारे बनने की प्रारब्ध है प्यारा बनना। ये अभी की प्रारब्ध है। जैसे बाप सभी को प्यारा है, वैसे बच्चों को सारे जगत की आत्माओं का प्यारा बनना है। उसका पुरुषार्थ सुनाया कि उसकी चलन में न्यारापन। तो ये पुष्प है जग से न्यारे और जग से प्यारे बनने का। इस ग्रुप में हर्षपन भी है। अभी हर्ष में क्या ऐड करना है? आकर्षण मूर्त कैसे बनेंगे? जब अपनी बुद्धि से सर्व आकर्षणों से परे होगी तो आकर्षण मूर्त बनेंगे। जब तक कोई भी आकर्षण बुद्धि में है तो आकर्षित नहीं होते। जो आकर्षण मूर्त बनते हैं वही आकारी मूर्त बनते हैं। बाबा कहते हैं अगर कहीं पे अट्रैक्शन है, कहीं पर आकर्षण है तो वो आकर्षण मूर्त नहीं बनते। बाप आकारी होते हुए भी आकर्षण मूर्त थे ना। बाबा कहते हैं ब्रह्मा बाबा आकारी होते हुए भी आकर्षण मूर्त थे, क्योंकि कहीं पर उनका आकर्षण नहीं था, इसीलिए आकर्षण मूर्त थे। जितना जितना आकारी उतना उतना आकर्षण। जैसे वह लोग पृथ्वी से परे स्पेस में जाते हैं, तब पृथ्वी के आकर्षण से परे जाते हैं। तुम पुरानी दुनिया के आकर्षण से परे जाएंगे, फिर ना चाहते हुए भी आकर्षण मूर्त बन जाएंगे। साकार में होते हुए भी सभी को आकारी देखना है। सर्विस का भी बहुत बल मिलता है। एक है अपने पुरुषार्थ का बल और एक औरों की सर्विस करने से भी बल मिलता है। तो दोनों ही बल प्राप्त होते हैं। बाप दादा का स्नेह कैसे प्राप्त होता है मालूम है? जितना जितना बाप के कर्तव्य में सहयोगी बनते हैं उतना उतना स्नेह प्राप्त होता है। अब बाबा का स्नेह कैसे बच्चों को मिलता है? जितना जितना बाबा के कर्तव्य में सहयोगी बनते हैं उतना उतना स्नेह मिलता है। कर्तव्य के सहयोग से स्नेह मिलता है, ऐसा अनुभव है। जिस दिन कर्तव्य के अधिक सहयोगी होते हैं उस दिन स्नेह का विशेष अधिक अनुभव होता है। जिस दिन कर्तव्य के अधिक सहयोगी होते हैं, माना बाबा के, जो बाबा ने हम सभी बच्चों को कर्तव्य दिए हैं उसके जिस दिन हम लोग अधिक सहयोगी बनते हैं उस दिन अति स्नेह का अनुभव होता है। कितनी शांति फील होती है। सदा सहयोगी सदा स्नेही, सम्मान कैसे प्राप्त होता है? जितना निर्माण उतना सम्मान।
जितना जितना बाप दादा के समान उतना ही समान। निर्माण भी बनना है, समान भी बनना है, ऐसा ही पुरुषार्थ करना है। निर्माणता में कमी नहीं तो समानता में भी कमी नहीं, फिर सम्मान में भी कमी नहीं, अपनी सम्मान की परख समानता से देखनी है। बाप दादा को, बाप दादा का अपने से साक्षात्कार कराने के लिए क्या बनना पड़ेगा? कोई भी चीज़ का साक्षात्कार किसमें होता है? दर्पण में। तो अपने को दर्पण बनाना पड़ेगा, बना शीशा बनाना पड़ेगा। दर्पण तब बनेंगे जब संपूर्ण अर्पण होंगे। अब दर्पण कैसे बनेंगे? जब बाबा का साक्षात्कार हम अपने अंदर कैसे करा सकेंगे? अब दर्पण बनना पड़ेगा। तो बाबा कहते हैं अब दर्पण कैसे बनेंगे? जब पूरी तरह से बाबा पर अर्पण होंगे, पूरी तरह से सरेंडर होंगे। संपूर्ण अर्पण तो श्रेष्ठ दर्पण, जिस दर्पण में स्पष्ट साक्षात्कार होता है। अगर यथा योग्य यथाशक्ति अर्पण है तो दर्पण भी यथा योग्य यथाशक्ति है। संपूर्ण अर्पण अर्थात स्वयं के भान से भी अर्पण। संपूर्ण अर्पण अर्थात स्वयं के भान से भी अर्पण हो जाना। अपने को क्या समझना है? विशेष कुमारी का कर्तव्य यही है जो सभी बाप दादा का साक्षात्कार कराएँ, सिर्फ वाणी से नहीं लेकिन अपनी सूरत से। कहते कुमारियों का कर्तव्य क्या है? जो सभी बाप दादा का साक्षात्कार कराएँ, सिर्फ वाणी से नहीं लेकिन अपनी सूरत से। जो बाप में विशेषताएँ थी साकार में वे अपने में लानी है। ये है विशेष ग्रुप। इस ग्रुप को जैसे साकार में कहते थे जो ओटे सो अर्जुन समान अल्लाह, तो इस ग्रुप को भी समान अल्लाह बनना है। ऐसा करके दिखाना है जैसे मस्तिष्क में तिलक चमकता है, ऐसे सृष्टि में स्वयं को चमकाना है। ऐसा लक्ष्य रखना है अपने आप को, ऐसा चमकना है जैसे मस्तिष्क में तिलक चमकता है, ऐसे सृष्टि में स्वयं को चमकाना है, ऐसा लक्ष्य रखना है। सर्विस में सहयोगी होने के कारण बाप दादा का विशेष स्नेह भी है। सहयोग और स्नेह के साथ अभी शक्ति भरनी है, अभी शक्ति स्वरूप बनना है। शक्तियों में विशेष कौन सी शक्ति भरनी है? सहन शक्ति। अब शक्तियों में कौन सी शक्ति भरनी है? सहन शक्ति। जिसमें सहन शक्ति कम उसमें संपूर्णता भी कम। विशेष इस शक्ति को धारण करके शक्ति स्वरूप बन जाना है। तृप्त तृप्त जो आत्माएँ होती हैं, माना जो तृप्त होती हैं, उनका विशेष गुण है निर्भयता और संतुष्ट रहना। जो तृप्त होती है ना, माना संतुष्ट होती हैं आत्माएँ, उनका विशेष गुण है निर्भयता और संतुष्ट रहना। जो खुद संतुष्ट रहता है वो दूसरे को भी संतुष्ट रख पाता है, जो खुद सेटिस्फाई होगा वो दूसरे को भी सेटिस्फाई रख पाएगा।
उसमें सर्व गुण आ जाते हैं। जितना जितना शक्ति स्वरूप होंगे, उतना कमज़ोरी सामने रह नहीं सकती। तो शक्ति रूप बनकर जाना। ब्रह्म कुमारी भी नहीं, कुमारी रूप में कहाँ कहाँ कमज़ोरी आ जाती है। शक्ति रूप में संहार की शक्ति है। शक्ति सदा विजयी है। शक्तियों के गले में सदैव विजय की माला है। शक्ति रूप की विस्मृति से विजय भी दूर हो जाती है, इसीलिए सदा अपने को शक्ति समझना। बाबा कितना कुमारियों को नशा चढ़ा रहे हैं कि अपने आप को शक्ति स्वरूप समझना। ब्रह्म कुमारी ब्रह्म कुमारी तो समझना ही है, लेकिन उससे भी बढ़कर अपने आप को शक्ति स्वरूप समझना कि मैं शक्ति स्वरूप हूँ। तो इससे विजय निश्चित ही है। बच्चे बाप से बड़े जादूगर हैं, बाप से बड़े जादूगर इसीलिए हैं जो बाप जो बाप को जो बनाना चाहते हैं, वह बना सकते हैं। बाप के लिए तो गायन है कि जो चाहे सो बना सकते हो, लेकिन भगवान को जो चाहे सो बना सकते हो, वह कौन? बच्चे। कितना कहते हैं बच्चे बाप से भी बड़े जादूगर हैं। बाबा को जो चाहे बना सकते हो। बच्चे, वह कौन है? बाबा कहते हैं ऐसा कौन है जो भगवान को जो चाहे चाहे बाबा को अपना माँ बनाओ, चाहे बाबा को अपना पिता बनाओ, चाहे बच्चा बनाओ, चाहे युगल बनाओ। तो बाबा कितना अच्छा संबंध, सारे संबंध बाबा से हम सब रख सकते हैं। तो बाबा कहते हैं जो चाहे सो बना सकते हो। वह कौन है? बच्चे। अव्यक्त होते हुए भी व्यक्त में लाते ये जादूगरी के हैं। अव्यक्त होने के दिन नज़दीक हैं, तब तो अव्यक्त की लिफ्ट मिली है। ज्ञान मूर्त और याद मूर्त दोनों में समान बनना है। माना ज्ञान भी अच्छा होना चाहिए, ज्ञान में भी अच्छे हों बच्चे और याद याद में भी अच्छे हों। ऐसा ना ज्ञान बहुत अच्छा हो, याद कम हो, या याद बहुत ज़्यादा हो, ज्ञान कम हो, दोनों में बाबा कहते हैं समान बनना है। जब चाहे तब ज्ञान मूर्त, जब चाहे तब याद मूर्त बने। जितना जो खुद को याद मूर्त हो रहता है, उतना ही वह औरों को बाप की याद दिला सकते हैं। याद मूर्त बन सभी को याद दिलाना है। समय का इंतज़ार करती हो या समय तुम्हारा इंतज़ार करता है? समय के लिए अपने को इंतज़ार नहीं करना है। अपने को सदैव ऐसे ही एवर रेडी रखना है जो कभी भी समय आ जाए। इंतज़ार को ख़त्म करके इंतज़ाम रखना है। जब अपना इंतज़ाम पूरा होता है फिर इंतज़ार करने की आवश्यकता नहीं रहती। उसको ही कहा जाता है एवर रेडी। सब में एवर रेडी, सिर्फ सर्विस में नहीं, पुरुषार्थ में भी एवर रेडी, संस्कारों को समीप करने में भी एवर रेडी। विशेष स्नेह है, इसीलिए विशेष बनाने की बातें चल रही हैं। वृक्ष में जो पीछे पीछे फूल और पत्ते लगते हैं वे कैसे होते हैं? पहले वाले पुराने होते हैं और पीछे वाले बड़े सुंदर होते हैं। तो ये भी पीछे आए हैं लेकिन प्यारे बहुत हैं। पीछे वाले नम नर्म बहुत हैं। यहाँ नम्र में क्या है? जितना नम्र उतना गर्म। अगर सिर्फ नर्म होंगे तो कोई भी छीन लेगा। कोमल बनने के साथ कमाल भी करनी है। बाबा कहते हैं जितना नम्र उतना गर्म। खाली नम्र बनेंगे तो क्या है, कोई भी छीन लेगा। कोमल बनने के साथ कमाल भी बननी है, शक्ति स्वरूप भी बनना है। कोमलता और कमाल दोनों ही संग होने से कमाल कर दिखाते हैं।
ये सारा ग्रुप का ग्रुप कमाल करके दिखाने वाले हैं। ऐसा लक्ष्य रखना है जो कोई कमाल करके दिखाए। तब कहेंगे बड़े हैं लेकिन छोटे समान अल्लाह। जैसा जैसा कर्म करेंगे वैसा नाम पड़ेगा। अगर श्रेष्ठ कर्म करेंगे तो नाम पड़ेगा श्रेष्ठ मणि। श्रेष्ठ मणि का सर्व कार्य श्रेष्ठ करने पड़ते हैं। मन से, वाणी से, कर्म से सरलता और सहनशीलता ये दोनों आवश्यक हैं। अगर सरलता है, सहनशीलता नहीं तो श्रेष्ठ नहीं। इसीलिए सरलता और सहनशीलता दोनों साथ साथ चाहिए। अगर सहनशीलता के बिना सरलता आ जाती है तो भोलापन कहा जाता है। सरलता के साथ सहनशीलता तो शक्ति स्वरूप कहा जाता है। शक्तियों में सरलता और सहनशीलता दोनों ही गुण चाहिए। अभी के रिजल्ट में यही देखते हैं कि कहाँ सहनशीलता अधिक है, कहाँ सरलता अधिक है। अब इन दोनों को समान बनना है। अब इन दोनों को समान बनाना है, सरलता को और सहनशीलता को। मधुरता भी चाहिए, शक्ति स्वरूप भी चाहिए। देवियों के चित्र बहुत देखे हैं, उसमें क्या देखते हैं? जितना ज्वाला स्वरूप उतना शीतलता। कर्तव्य ज्वाला का है, सूरत शीतलता की है, ये है अंतिम स्वरूप। जैसे बुद्धि से छोटा बिंदु खिसक जाता है, ऐसे ये छोटा बिंदु भी हाथ से खिसक जाता है। जितना जितना अपना देह से न्यारे होंगे उतना उतना समय बाद से भी न्यारे। जैसे वस्त्र उतारना पहनना सहज है मुश्किल। बाबा कहते हैं जैसे वस्त्र उतारना पहनना सहज है कि मुश्किल। इस रीति न्यारे होंगे तो शरीर के भान में आना, शरीर के भान से निकलना, ये भी ऐसा लगेगा अभी अभी शरीर का वस्त्र धारण किया, अभी अभी उतारा। मुख्य पुरुषार्थ आज इस विशेष बात पर करना है। जब ये मुख्य पुरुषार्थ करेंगे तब मुख्य रत्नों में आएंगे। ये बिंदी लगाना कितना सहज है, ऐसे ही बिंदी रूप हो जाना सहज है। ब्राह्मणों की लेन देन कौन सी होती है? अब बाबा बच्चों से पूछते हैं ब्राह्मणों की कौन सी लेन देन होती है? स्नेह लेना और स्नेह देना। स्नेह देने से ही स्नेह मिलता है। स्नेह देने लेने से बाप का स्नेह भी लेते हैं और ऐसे ही स्नेही समीप होते हैं। माना प्यार देने से प्यार मिलता है, सभी का प्यार मिलता है और बाबा का भी प्यार मिलता है। स्नेह वाले दूर होते भी समीप हैं। बाप दादा के समीप आने के लिए स्नेह की लेन देन करके समीप आना है। इस लेन देन में रात दिन बिताना है। यही ब्राह्मणों का कर्तव्य है। तो ब्राह्मणों का लक्षण भी है। स्नेही बनने के लिए क्या करना पड़ेगा? जितना जो विदेही होगा उतना वो स्नेही होगा। तो विदेही बनना अर्थात स्नेही बनना, क्योंकि बाप विदेही है ना। ऐसे ही देह में रहते विदेही रहने वाले सर्व के स्नेही रहते हैं। माना देह में रहते हुए ही जो आत्मिक स्थिति में रहते हैं वही सर्व के स्नेही रहते हैं। यही नोट करना है, कितना विदेही रहते हो, कितना इस देह के वाहन से हटे रहते हो, कितना आत्मिक स्थिति में रहते हो। ऐसा श्रेष्ठ सौभाग्य कब स्वप्न में भी था।
तो जैसे ये स्वप्न में भी संकल्प नहीं था, ऐसे ही जो भी कमजोरियाँ हैं उन्हों का भी स्वप्न में संकल्प नहीं करना चाहिए। ऐसा पुरुषार्थ करना है। लक्ष्य भी रखो कि ये कमजोरियाँ पूर्व जन्म के बहुत जन्मों की हैं। वर्तमान जन्म के लिए ऐसी कमजोरियों का प्राय लोप करो। मास्टर सर्वशक्तिमान हो। सर्वशक्तिमान के बच्चे अर्थात सर्वशक्तिमान। सर्वशक्तिमान के बच्चे अर्थात मास्टर सर्वशक्तिमान। ऐसे कभी नहीं कहें कि मैं ये नहीं कर सकता हूँ, सब कुछ कर सकती हो। बाबा बहुत प्यार से समझाते हैं, सब कुछ कर सकते हो, हिम्मत नहीं हारना बच्चों को। कोई भी असंभव बात नहीं, कोई मुश्किल बात भी सहज। उनके लिए कुछ मुश्किल होता है जो मास्टर सर्वशक्तिमान के बच्चे होते हैं? नहीं, मास्टर सर्वशक्तिमान बनना ही है। जो सर्वशक्तिमान के बच्चे मास्टर सर्वशक्तिमान होते हैं, उनके लिए कोई भी बात मुश्किल नहीं होती। बाबा कहते हैं, एक शक्ति की भी कमी ना रहे। जहाँ भी अकेला बनो वहाँ साथ समझो। कहाँ अकेला भेजें तो साथ समझेंगे ना। अगर शिव बाबा साथ है तो फिर कहाँ अकेली हो तो अकेलापन लगेगा नहीं। अगर बाबा साथ हैं तो कहीं अकेले भी होगे तो अकेलापन लगेगा नहीं। अकेले रहते भी साथ का अनुभव हो, ये अभ्यास ज़रूर करना चाहिए। और साथ रहते भी अकेले समझें, ये भी अभ्यास चाहिए, दोनों अभ्यास चाहिए। साथ भी रह सके और अकेला भी रह सके। अकेला अर्थात न्यारा, संगठन अर्थात प्यारा। न्यारे भी हो तो प्यारे भी हो, अभ्यास दोनों चाहिए। बाप अकेला रहता है या साथ में रहता है? अकेला रहना ही साथ है। बाहर का अकेलापन और अंदर का साथ। बाहर के साथ से अकेलापन भूल जाते हो, लेकिन बाहर से अकेले अंदर से अकेले नहीं। बाबा कहते हैं अकेला रहना ही साथ है। बाहर का अकेलापन और अंदर का साथ। बाहर के साथ से अकेलापन भूल जाते हैं, लेकिन बाहर से अकेले अंदर से अकेले नहीं। सर्व से श्रेष्ठ मणि कौन होते हैं? मस्तक मणि कौन बनता है? जो मस्तक में विराजमान हुई आत्मा में ज़्यादा समय उपस्थित रहता है। मस्तक मणि कौन बनता है? जो मस्तक में जो आत्मा है, विराजमान हुई आत्मा में ज़्यादा समय उपस्थित रहता है। वह थोड़े ही होते हैं। मस्तक में थोड़े, हृदय में बहुत होते हैं। सभी से पहले नज़र कहाँ जाती है? ऐसे मस्तक मणि बनना है। मस्तक मणि वह बनते हैं जो सदैव आस्तिक रहते हैं। वह सदैव हाँ करते हैं। जो आस्तिक है वह मस्तक मणि है। कोई भी बात में ना शब्द संकल्प में भी ना हो, ऐसे गुण वाले मस्तक में आ जाते हैं। गायन योग कौन बनते हैं? अब बाबा कहते हैं, बाबा एक तो मस्तक मणि की परिभाषा बताते हैं, दूसरा बाबा कहते हैं गायन योग कौन बनते हैं?
एक ही बात से दोनों के योग्य बनते हैं या दोनों के लिए विशेष बातें हैं। कई ऐसी भी देवियाँ हैं जिनका गायन बहुत है, पूजन कम है। और कोई देवियों का दोनों होता है तो जो कब कैसे कब कैसे रहते हैं, उनका पूजन एक रस नहीं रहता। जो सदा अपने स्थित में, स्थिति में स्थित रहते हैं, उनका पूजन भी सदा रहता है। एक रस रहने वाले का पूजन एक रस होता है। पुरुषार्थ में कब शब्द नहीं रहना चाहिए। बाबा कहते हैं पुरुषार्थ में कब शब्द नहीं रहना चाहिए। तीव्र पुरुषार्थ की निशानी है जो कब ना कह सकते हैं। जो पुरुषार्थ में कब कहेंगे तो उनकी पूजा भी कम होगी। इसीलिए कोई भी बात में कब कहेंगे नहीं, कब करेंगे, लेकिन अब दिखाऊँगा। इसको कहा जाता है तीव्र पुरुषार्थी। संपूर्ण स्थिति जो होती है उसमें सर्व शक्तियाँ संपन्न होती हैं। सर्वशक्ति संपन्न बनने से सर्वगुण संपन्न बनेंगे। भविष्य में बनना है सर्वगुण संपन्न, अब बनना है सर्वशक्ति संपन्न। जितना सर्वशक्ति संपन्न उतना सर्वगुण संपन्न बनेंगे। कितनी शक्तियाँ होती हैं मालूम है? बाबा बच्चों से पूछते हैं कितनी शक्तियाँ होती हैं मालूम है? कौन सी शक्तियाँ सुनाई थी? एक है स्नेह शक्ति, संबंध शक्ति, सहयोग शक्ति, सहन शक्ति। एक है स्नेह की शक्ति, संबंध की शक्ति, सहयोग की शक्ति, सहन शक्ति। ये चार शक्तियाँ हैं। तो संबंध भी समीप है। चारों समान हो, ज़्यादा साहस है या सहन शक्ति है? बाबा कहते हैं ज़्यादा साहस है वह सहन शक्ति है। साहस अर्थात हिम्मत। जो हिम्मत वाले होते हैं उनको मदद भी मिलती है। जो हिम्मत करने वाले होते हैं उनको मदद भी मिलती है। मदद मांगने से नहीं मिलती, हिम्मत रखनी पड़ती है। हिम्मत पूरी रखते हैं, मदद भी बहुत मिलती है। हिम्मत है तो सब बातों में मदद है। सदैव हिम्मतवान बनना है। फिर बाप दादा दैवी परिवार की मदद अपने आप ही मिलेगी। स्नेह मूर्त हो, शक्ति मूर्त हो, बाबा बच्चों से पूछते हैं स्नेह मूर्त हो, शक्ति मूर्त हो। स्नेह और शक्ति दोनों की आवश्यकता है। शक्ति रूप से विजयी और स्नेह रूप से संबंध में आते हो। अगर शक्ति नहीं होती तो माया पर विजय नहीं पाते हो। इसीलिए शक्ति रूप से विजयी और स्नेह रूप से संबंध भी चाहिए, दोनों चाहिए। बाप को सर्वशक्तिमान और प्यार का सागर भी कहते हैं, तो स्नेह और शक्ति दोनों चाहिए। सितारे कितने होते हैं? आप अपने को क्या समझती हो? बाप दादा ने कौन से नाम रखे हैं? बाबा ने कौन कौन से नाम रखे हैं? कितने प्यारे प्यारे बच्चों को नाम रखे हैं। बाबा ने तो आज जादूगर भी बच्चों को कहा है। लकी सितारे हो, अपने को लकी समझते हो?
और बच्चों से पूछते हैं, अपने को लकी समझते हो, भाग्यवान समझते हो? लकी तो सभी हैं, जब से बाप के बने हो, लेकिन लकी में भी सदैव सफलता के सितारे। कोई समीप के सितारे, कोई उम्मीद के सितारे, वह हर एक को अपना है। अब सोचना है कि मैं कौन हूँ? अपने को सफलता का सितारा समझना है। प्रत्यक्ष फल की कामना नहीं रखने वाले सफलता पाते हैं। प्रत्यक्ष फल की कामना नहीं रखने वाले सफलता पाते हैं। ओम शांति। ये थी मीठे मीठे प्यारे प्यारे बाबा की बहुत सुंदर मुरली। बाबा बच्चों को बताते हैं सारे पॉइंट्स, जितने भी पॉइंट्स हैं उसका सार एक ही है, बिंदी स्वरूप बनना। और जितना जितना बिंदी स्वरूप में स्थित रहेंगे उतना अवस्था एक रस रहेगी। अपने जैसे मस्तक में कहते हैं ना बाबा, मस्तक मणि कौन बनता है? जो सदैव अपने मस्तक में मस्तक मणि को महसूस करता है, मणि को चमकता हुआ देखता है, वही मस्तक मणि, वही मस्तक मणि कहलाते हैं। बाबा बच्चों को आज जादूगर भी कह रहे हैं कि बच्चे जादूगर हैं, क्योंकि बाबा को किसी भी रूप में अपने आप बाबा उनका गायन भी है, जो चाहे बाबा को बना सकते हैं। बाबा कहते हैं बाबा को अपना पिता भी, माँ भी, सब कुछ बना सकते हैं बच्चे। बाकी बाबा कहते हैं शक्ति स्वरूप, स्नेह स्वरूप बनना है, सरलता का सरलता भी का साथ में रखनी है और शीतलता भी रखनी है। शीतलता का भी गुण बच्चों में होना चाहिए, सहनशीलता का भी गुण होना चाहिए। कहीं कहीं पर सहनशीलता, कहीं कहीं पर सरलता, ऐसा नहीं, दोनों चीज़ें साथ में रहना चाहिए। शक्ति स्वरूप बनना है। बाबा ने कहा मास्टर सर्वशक्तिमान के, मास्टर सर्वशक्तिमान हो, सर्वशक्तिमान के बच्चे आप मास्टर सर्वशक्तिमान हो। कभी ये नहीं सोचना है मैं ये नहीं कर सकती या मैं ऐसा नहीं कह सकती, मैं मुझसे ये नहीं होगा। ये ना शब्द कभी भी मुख से ना निकले। मैं ऐसा करूँगी क्योंकि मैं सर्वशक्ति मास्टर सर्वशक्तिमान आत्मा हूँ, मैं सर्वशक्तिमान की संतान हूँ। यही संकल्प बार बार करना है। ये थे हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे बाबा की पाँच चार उन्नीस सौ सत्तर की मुरली। आप सभी बाबा के बच्चों को बाबा की तरफ से याद प्यार और नमस्ते। हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे बाप दादा को याद प्यार और नमस्ते। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।